Hello everyone, today we will discuss propagation of light signal in optical fiber। यानी कि optical fiber जो हमने अभी कंसीडर की थी लास्ट लेक्चर में, उसमें लाइट कैसे प्रोपोगेट करती है। अगर आपने हमारा फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा है, वीडियो नहीं देखी है, तो वो एक बार वो देख लें, जिससे कि आपको ये PROPOGATION MECHANISM इसकी क्लियर हो जाए। तो PROPOGATION MECHANISM discuss करने से पहले कि लाइट कैसे प्रोपोगेट करती है, हम बताते हैं कि भाई देखो, पहले 16th century की बात करें तो 16th century में क्या होता था, राजा जो होते थे वो मैसेंजर भेजते थे या कबूतर के पिजन के थ्रू, कबूतर के थ्रू अपनी इंफॉर्मेशन को भेजते थे। तो वहां पे इंफॉर्मेशन के डिस्ट्रॉय होने की प्रोबेबिलिटी क्या थी, मैक्सिमम थी। या फिर मैसेंजर को पकड़ लिया, मैसेंजर को पकड़ के आप क्या करते थे, सिग्नल हमारा जो हमने इंफॉर्मेशन भेजी है उनके डिस्ट्रॉय होने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाती है वहां पर, मैक्सिमम है। तो सिस्टम को कि आप कम्युनिकेशन को, अपनी बातों को, जो भी आपको सिग्नल भेजने हैं उनको एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक कैसे विद मिनिमम लॉस, कैसे जिसकी मैक्सिमम लॉस होने की क्या हो, मिनिमम हो, कैसे भेजें, वो क्या क्या किसके थ्रू भेजते हैं हम, optical fibre या fibre optics के थ्रू हम उन सिग्नल को भेजते हैं। तो यहाँ पर कम्युनिकेशन पहले तो कौन कम्युनिकेशन सिस्टम कौन था, मैसेंजर कौन था आपका, या तो आदमी था या कबूतर था। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हम किसका यूज कर रहे हैं, optical fibre का। देखो भाई करंट है, करंट को पाथ प्रोवाइड करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, वायर का यूज करते हैं। ऐसे ही सिग्नल को, लाइट सिग्नल को, लाइट को पाथ प्रोवाइड कौन करता है यहाँ पर, हमारा fibre optics. Fibre optics क्या करता है, हमारे लाइट के सिग्नल को पाथ प्रोवाइड करता है, जिसके कारण वो सिग्नल एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक with minimum loss. Minimum loss क्यों होता है, क्योंकि ये TIR को फॉलो करता है, जो हमने लास्ट में भी डिस्कस किया था, अभी भी डिस्कस करेंगे कि TIR क्या होता है, तो उसको फॉलो करता है। अब fibre optics मतलब क्या हो गया, fibre optics इसका मतलब ये हो गया, fibre optics provide a necessary path to light with the help of TIR। यानी कि जो हमारा fibre optics है वो लाइट सिग्नल को एक नेसेसरी पाथ प्रोवाइड करता है from one place to another place with the help of TIR, total internal reflection, जो कि इसका प्रिंसिपल भी है। तो इसको कंसीडर करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले डिस्कस करेंगे। तो हम एक ऐसी optical fibre बनाना चाहते हैं जो जिसमें सिग्नल मिनिमम लॉस हो, आउटपुट जो हम सिग्नल भेज रहे हैं जो आउटपुट मिले वो हमें मिनिमम लॉस के साथ मिले। तो हमने सबसे पहले इसके लिए हमने क्या बनाई, ये कोर बनाते हैं। कोर किसकी बनाते हैं, इसमें जो कोर बनाई है ये कोर बनाते हैं हम ग्लास की। इस कोर की जो डायमीटर लेते हैं, कोर की डायमीटर लेते हैं हम 50 माइक्रोमीटर। क्लियर है भाई, ये कोर है। इस कोर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेते हैं हम N1। Core का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या लेते हैं हम, N1। अब ये कोर और एक्सिस हो गई है आपकी। आपने कोई भी सिग्नल यहां से इंसिडेंट किया, ये सिग्नल यहां से इस पर जाएगा, मान लो ये भी कोई भी पॉइंट ए है। ए पॉइंट पर जब आपका सिग्नल जाता है तो यहां से एक पार्ट आपका क्या होगा, रिफ्लेक्टेड होगा, और एक पार्ट क्या होगा आपका, रिफ्रैक्टेड होगा। यानी कि यहां पर क्या होने लगा, लॉस होने लगा। हमने पहले भी डिस्कस किया था कि जब एक पॉइंट पर लाइट, एक पार्ट तो इसका रिफ्लेक्टेड हो गया और एक पार्ट रिफ्रैक्टेड हो गया, तो इसके कारण जो पार्ट रिफ्लेक्टेड हुआ इसके सिग्नल में क्या हो गया, एनर्जी में क्या हो गया, लॉस हो गया। फिर से यहां पर जाएगी, फिर से रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन होगा, ऐसे क्या होता चला जाएगा, लॉस होता चला जाएगा। तो इस लॉस को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, इस कोर के चारों तरफ हम ऐसा मटेरियल यूज करते हैं जो कि TIR को फॉलो करे, जो कि इस रिफ्लेक्शन को रोके। तो हम यहां पर इसके चारों तरफ एक दूसरा मटेरियल जो कि क्लैडिंग कहलाते हैं, जो कि पॉलीमर्स का बना होता है, उसको हम यहां पर यूज कर देते हैं, उसका बनाते हैं, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मानते हैं हम N2। और हमें पता है कि TIR follow करने के लिए क्या कंडीशन है आपकी, N1 is greater than N2, यानी कि कोर आपकी कैसे बिहेव करनी चाहिए, डेंसर, और क्लैडिंग कैसे बिहेव करनी चाहिए आपकी, रेयर। तो आपने क्या किया, हमने कोर क्लैडिंग जो बनाई है, जो क्लैडिंग है, क्लैडिंग को हम इस तरह से बनाते हैं कि क्लैडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो, कोर से कम हो, यानी कि N2 less than N1। तो कंडीशन क्या है, TIR की कंडीशन क्या है, TIR की पहली कंडीशन है रे आपकी डेंसर से कहां जानी चाहिए, रेयर में जानी चाहिए। तो हमने कहा कि क्या क्या रे कहां से जा रही है, डेंसर से जानी है, यानी कि N1 को क्या बना दिया, कोर को डेंसर बना दिया, और रेयर को क्या बना, क्लैडिंग को क्या बना दिया हमने, क्लैडिंग को बना दिया रेयर, कि N1 is greater than N2 करके। नहीं तो यहां पर जब जाएगी, और दूसरी कंडीशन क्या है कि ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंट है ये थीटा is always greater than equal to theta C, यानी कि इंसिडेंट एंगल जो है थीटा ई, ये किसके बराबर होना चाहिए, तो थीटा सी के बराबर होना चाहिए या इससे बड़ा होना चाहिए, जिससे कि लाइट या तो इसमें थीटा सी है तो इसमें चली जाएगी और ज्यादा है तो इसी में लौट कर आ जाएगी। तो जब इस एंगल पर ये इंसिडेंट होती है तो लाइट टोटली क्या होती है, इसी में TIR को फॉलो करती है। फिर से यहां पर ये क्या करती है, थीटा आई जो कि थीटा सी और थीटा सी से बड़ा है उसके बराबर एंगल बनाती है, फिर से TIR को फॉलो करती है। इस तरह से ये TIR को फॉलो करते हुए कोर में आगे प्रोपोगेट करती है from one end to other end, and we get a minimum loss signal. हमें क्या मिलेगा, जो सिग्नल हमने दिया यहां पर इनपुट में दिया वही सिग्नल हमें आउटपुट में मिल जाएगा विद मिनिमम लॉस। तो यहां पर ये लॉस की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाती है हमारी, मिनिमम हो जाती है। यही क्या कहलाती है आपकी PROPOGATION MECHANISM. इसको हम इस तरह से पूरा भी कंप्लीट कर सकते हैं।
Clear है? तो ये कोर, उसके आउटर कोर, आउटर मोस्ट पार्ट क्या होता है, सीथ, जैकेट, जो कि सिर्फ क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। तो उसके यहाँ पर कोई प्रॉब्लम वो नहीं है। यहाँ पर कोर मेन है, कोर क्या है जिसमें सिग्नल आपके ट्रांसफॉर्म करते हैं। क्लैडिंग क्या करता है, क्लैडिंग इसकी हेल्प करता है TIR को फॉलो करने के लिए। तो इस तरह से सिग्नल हमारे एक दूसरे से, एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक प्रोपोगेट करते हैं इन optical fibre. ठीक है, this is the propagation of light in optical fibre. तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे कि हम सबसे पहले लिखेंगे fibre optics provide a necessary part to the light signal with the help of TIR. Here for propagation mechanism we consider a fiber optics whose core is made of glass, whose diameter is 50 micrometer. Here we consider another surrounding material of core is cladding whose refractive index is N2 and its diameter is about, कितनी लेते हैं इसकी diameter, 100 to 125 micrometer. Clear है? It help the core to follow the TIR. When a signal is incident at the core cladding interface at point, इसको हम A point दे देंगे, at point A, then the angle of incident is equal to or greater than the critical angle. ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, ये जो सिग्नल इंसिडेंट होता है वो क्रिटिकल एंगल और ग्रेटर देन क्रिटिकल एंगल पर ही क्यों इंसिडेंट होता है। ठीक है, then it follow total internal reflection because here core is behave as denser and cladding is behave as rare medium. Bracket में लिख देंगे N1 is greater than N2. Similarly, now the TI by following TIR it reach at point B and similar phenomena obtained again and again and signal propagate in core by following TIR. ठीक है, in this way we get the output signal with minimum loss. तो ये हमारा क्या था, ये हमारी मैकेनिज्म थी कि किसी भी optical fibre में सिग्नल हमारा एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक कैसे प्रोपोगेट करता है। ये हमारा इस तरह से हमने इस सिग्नल को इस तरह से दिया। क्लियर है भाई? तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसका numerical aperture, acceptance angle. Thank you.